राम राम सभी को। आज हम करेंगे vision ias prelims की टेस्ट सीरीज का पेपर दूसरा हिंदी में। हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित गणमान्य व्यक्तियों में से कौन भारत की जनता की सेवा और कल्याण में समर्पित रहने की शपथ व प्रतिज्ञा लेता है? ए राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, भारत का नियंत्रण और महालेखा परीक्षक। तो आप देखेंगे अगर शपथ वाला चैप्टर आप पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा सिर्फ राष्ट्रपति ही ऐसा व्यक्ति है जो जनता की सेवा और कल्याण में समर्पित रहने की शपथ लेता है। राष्ट्रपति भारत के जो मुख्य न्यायमूर्ति है, न्यायाधीश है, उसके द्वारा शपथ दिलाई जाती है। उपराष्ट्रपति संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा निष्ठा रखने, श्रद्धापूर्वक अपने कर्तव्य के निर्वहन करने की शपथ लेता है। वहीं प्रधान भी, प्रधानमंत्री भी संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा निष्ठा रखने की शपथ लेता है और भारत की संप्रभुता अखंडता को अक्षुण्ण रखने की शपथ लेता है। इसी प्रकार कैग अपना पद ग्रहण करने से पहले राष्ट्रपति के समक्ष शपथ लेता है, लेकिन जनता की सेवा और कल्याण में समर्पित रहने की शपथ राष्ट्रपति ही लेता है। तो हमारा राइट आंसर है ए। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है चार, भारतीय राज व्यवस्था के संदर्भ में कौन सी एक संघीय विशेषता नहीं है, संघ की विशेषता नहीं है? न्यायपालिका की स्वतंत्रता का संरक्षण, आपको बताइए संघीय विशेषता है। संविधान में द्विसदनीय विधायिका का प्रावधान, संसद, लोकसभा और राज्यसभा, ये भी संसद संघीय व्यवस्था का प्रावधान है। केंद्र और राज्य के बीच में शक्तियों का बंटवारा, ये भी संघीय व्यवस्था का प्रावधान है। मूल अधिकारों द्वारा परिवर्तनीय होना, ये संघीय व्यवस्था का प्रावधान नहीं है। तो हमारा राइट आंसर है डी, डी संघीय व्यवस्था का प्रावधान नहीं है। अगर आप देखें संघीय व्यवस्था के अंदर कौन कौन सी विशेषता है, शक्तियों का विभाजन, स्वतंत्र न्यायपालिका, लिखित संविधान, द्विसदनीय व्यवस्था, संविधान की सर्वोच्चता, कठोर संविधान। लेकिन जो ये लास्ट डी है, ये जो संघीय व्यवस्था का विशेषता नहीं है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दो, भारत के संविधान भारत के संविधान के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य के राज्यपाल को कानून और व्यवस्था के संबंध में विशेष उत्तरदायित्व सौंपे गए हैं? नागालैंड, मणिपुर, असम और अरुणाचल प्रदेश। आपको याद रखना है नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश के जो राज्यपाल हैं उनको विशेष अधिकार सौंपे गए हैं। कुछ अनुच्छेद ऐसे हैं जो विशेष राज्य को प्राप्त हैं, जिस प्रकार आप देख सकते हैं एक तीन सौ इकहत्तर अनुच्छेद है, इसमें महाराष्ट्र और गुजरात के लिए कुछ विशेष प्रावधान है। उसी प्रकार तीन सौ इकहत्तर ए है, तीन सौ इकहत्तर ए में नागालैंड के लिए प्रावधान है। अगर तीन सौ इकहत्तर बी देखें तो इसमें असम के जो जनजातीय क्षेत्र है उनके लिए विशेष प्रावधान है। अगर तीन सौ इकहत्तर सी देखें, इसमें जो मणिपुर राज्य है उनके जो पहाड़ी क्षेत्र है उनकी जो प्रशासनिक व्यवस्था है उससे संबंधित प्रावधान है। अगर तीन सौ इकहत्तर डी और ई देखें, उसमें आंध्र प्रदेश के लिए विशेष प्रावधान है। और जो 2014 में जो तेलंगाना बन गया था आंध्र प्रदेश से, उसके लिए विशेष प्रावधान अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर डी में है। अगर तीन सौ इकहत्तर ई देखें, वो हमारा आंध्र प्रदेश से संबंधित है। अगर तीन सौ इकहत्तर एफ देखें, इस तीन सौ इकहत्तर एफ अनुच्छेद में सिक्किम से संबंधित विशेष प्रावधान है। अगर हम तीन सौ इकहत्तर जी देखें, वो मिजोरम से संबंधित विशेष प्रावधान है। अगर हम तीन सौ इकहत्तर एच देखें, अरुणाचल से संबंधित विशेष प्रावधान है। अगर हम तीन सौ इकहत्तर आई देखें, उसमें हम गोवा से संबंधित विशेष प्रावधान है। अगर तीन सौ इकहत्तर जे देखें, उसमें कर्नाटक से संबंधित कुछ विशेष प्रावधान है। तो अगर आप इस क्वेश्चन का हल देखें तो नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल को राज्य से संबंधित विशेष शक्तियां प्राप्त हैं। हमारा पांचवा क्वेश्चन है, राज्य, राज्यों में उप मुख्यमंत्री की नियुक्ति बढ़ती प्रवृत्तियों के संदर्भ में कौन से कथन सही हैं? पहला कथन है, जो उप मुख्यमंत्री का पद है वह एक संवैधानिक पद है। बिल्कुल गलत है, क्योंकि उप मुख्यमंत्री एक संवैधानिक पद नहीं है। यह पद कैबिनेट मंत्री के समान होता है। यह केवल इस संबंध में संकेत प्रदान करता है कि सरकार में अगला सबसे वरिष्ठ नेता कौन है, वो भी नाम मात्र का। दूसरा, उसे मुख्यमंत्री के समान कोई अतिरिक्त वित्तीय शक्ति प्राप्त नहीं होती। यह सही कथन है, क्योंकि किसी अन्य कैबिनेट मंत्री की तरह उप मुख्यमंत्री को विभाग आवंटित किए जाते हैं। उन्हें मुख्यमंत्री के समान कोई अतिरिक्त वित्तीय शक्ति प्राप्त नहीं होती, न ही मुख्यमंत्री को प्रदत्त फाइलों पर तक विशेष पहुँच दी जाती। मतलब एक ठीक है, कैबिनेट मिनिस्टर के समान इसको दर्जा मिला हुआ है। हमारा छठा क्वेश्चन देखें, मंत्री परिषद के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करना है। चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा यह प्रावधान किया गया, राष्ट्रपति संवैधानिक रूप से प्रधानमंत्री की अध्यक्षता वाली मंत्री परिषद के सलाह के अनुसार ही कार्य करेगा। दूसरा, संविधान संविधान के अनुसार किसी सार्वजनिक कार्रवाई के लिए राष्ट्रपति का प्रत्येक आदेश किसी मंत्री द्वारा प्रति हस्ताक्षरित होना आवश्यक है। आपको बता देते हैं, जो राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की अध्यक्षता वाली मंत्री परिषद की सलाह के अनुसार कार्य करने के लिए बाध्य है। यह प्रावधान चौवालीसवें संशोधन द्वारा नहीं जोड़ा गया, बल्कि बयालीसवें संशोधन अधिनियम द्वारा जोड़ा गया। पहला तो हमारा वैसे ही कथन हो जाता है। दूसरा, भारत के संविधान के अनुसार राष्ट्रपति का प्रत्येक प्रत्येक आदेश किसी मंत्री द्वारा हस्ताक्षरित होना आवश्यक नहीं है। ये भी गलत दे दिया, अपोजिट दे दिया, तो इस दोनों कथन हमारे गलत हो जाते हैं। हमारा तीसरा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, यूपीएससी और स्टेट पीसीएस परी के अनुसार तिहत्तरवें तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के संदर्भ में कुछ कथन दिए हुए हैं। इस कथन को पढ़ें और कौन सा कथन सही है। यह अधिनियम पंचायतों के निर्वाचन संबंधी मामलों में न्यायालयों के हस्तक्षेप को वर्जित करता है। इस अधिनियम के प्रावधान संघ राज्य क्षेत्रों पर लागू नहीं होते। अगर हम देखें, पहला कथन है, यह जो अधिनियम है पंचायतों के निर्वाचन संबंधी मामलों में न्यायालयों के हस्तक्षेप को वर्जित करता है। ये कथन सही है, बिल्कुल सही है। और दूसरा जो तिहत्तरवां संशोधन अधिनियम है, इसके प्रावधान संघ राज्य क्षेत्रों पर लागू नहीं होते। ये गलत है, क्योंकि इस अधिनियम के प्रावधान संघ राज्य क्षेत्रों पर भी लागू होते हैं। अगर मैं इस अधिनियम की बात करूं तो जो तिहत्तरवां संशोधन अधिनियम है, इसके तहत संविधान में एक भाग जोड़ा गया था, भाग नौ। यह पंचायतों से संबंधित है और इसमें अनुच्छेद जोड़े थे दो सौ तिरतालीस अनुच्छेद से लेकर दो सौ तिरतालीस ओ तक इसमें अनुच्छेद जोड़े गए और इस भाग में उनतीस विषय हैं। कितने विषय हैं? उनतीस विषय हैं जो कि ग्रामीण पृष्ठ से संबंधित हैं और ये सभी विषय दो सौ तिरतालीस जी में शामिल किए गए हैं और इसी संशोधन के द्वारा पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा प्राप्त हुआ था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, सातवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन से कथन अनिवार्य है? किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन की घोषणा के परिणाम हैं। अगर किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू हो जाता है तो कौन से परिणाम अनिवार्य रूप से होंगे? राष्ट्रपति उस राज्य के संबंध में कानून बना सकता है। दूसरा कथन, राज्य की विधानसभा स्वतः भंग हो जाती है। तीसरा कथन, राष्ट्रपति राज्य की मंत्रिपरिषद को बर्खास्त कर सकता है। अगर देखें तो जो तीसरा कथन है वो बिल्कुल सही है। अगर राष्ट्रपति ला, शासन लागू हो जाता है तो राज्य की जो मंत्रिपरिषद है उसको राष्ट्रपति बर्खास्त कर सकता है। अगर देखें राज्य की विधानसभा स्वतः भंग हो जाती है, ये कथन गलत होता है क्योंकि वो स्वतः नहीं होती बल्कि राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। हमारा जो पहला कथन है, राष्ट्रपति उस संबंध उस राज्य के संबंध में कानून नहीं बना सकता बल्कि राष्ट्रपति की जगह संसद ही कानून बनाएगी। तो हमारा पहला कथन भी गलत है और दूसरा कथन भी गलत है, लेकिन तीसरा कथन सही है। तो राइट आंसर हमारा सी हो जाता है। हमारा दसवां क्वेश्चन देखते हैं। दसवां कथन है, जो एक पेशा का अधिनियम आया था जिसको पंचायत अनुसूचित क्षेत्र पर विस्तार अधिनियम उन्नीस सौ छियानवे के प्रावधानों के तहत अनुसूचित क्षेत्रों में पंचायतों तक निम्नलिखित में से कौन से प्रावधान विस्तारित किए गए। पहला क्या है कि विकास परियोजनाओं के लिए भूमि का अर्जन करने से पहले ग्राम सभा से परामर्श किया जाएगा। पहला कथन बिल्कुल सही है। गौण खनिजों के खनन के लिए खनन पट्टों की स्वीकृति हेतु ग्राम सभा की सिफारिश अनिवार्य होगी, बिल्कुल सही।
तीसरा, अनुसूचित क्षेत्रों में लघु जन निकायों की स्थापना और उनके प्रबंधन का कार्य पंचायतों को सौंपा जाएगा, बिल्कुल सही। लघु वन उपज पर ग्राम सभा का स्वामित्व तो होगा, बिल्कुल। चार ऑप्शन क्या है, बिल्कुल सही है। तो इसका राइट आंसर हमारे पास क्या आएगा, डी। क्या आएगा, डी। नेक्स्ट हमारा आठवां सवाल है, आठवां क्वेश्चन है, यह प्रावधान कि मंत्रिपरिषद में प्रधानमंत्री सहित मंत्रियों की कुल संख्या लोकसभा की कुल संख्या का पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं होगी, इसका उल्लेख किसमें है? लोकसभा के अधीन, लोकसभा के नियमों में, भारत के संविधान में, संसदीय जो परंपराएं उसमें और उच्चतम न्यायालय के निर्णय में। मैं आपको बता दूं, जो भारत में मंत्री परिषद में प्रधानमंत्री सहित कुल पंद्रह प्रतिशत से अधिक मंत्री गण नहीं होंगे, ये भारत के संविधान में के अनुच्छेद पचहत्तर में कहा गया है। पचहत्तर में क्या कहा गया है कि नहीं, इसमें ये प्रावधान जोड़ा था इक्यानवे संशोधन द्वारा, इक्यानवे संविधान संशोधन द्वारा ये प्रावधान जोड़ा गया कि पंद्रह प्रतिशत से अधिक मंत्री नहीं होंगे। हमारा नेक्स्ट है नाइन्थ क्वेश्चन, अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत राष्ट्रीय आपात की घोषणा के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। भारत में राष्ट्रीय आपात केवल तीन बार घोषित किया गया। दूसरा, राष्ट्रीय आपात केवल युद्ध या बाह्य आक्रमण के आधार पर ही घोषित किया जा सकता है। तीसरा, राष्ट्रपति प्रधानमंत्री से राष्ट्रपति प्रधानमंत्री से लिखित सिफारिश प्राप्त करने के बाद ही राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा कर सकता है। अगर हम देखें।